इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं zafar sareshwala जी। ज़फ़र साहब, आपका IndiaTV के चुनाव मंच में बहुत बहुत स्वागत।
बहुत शुक्रिया, आपने हमें याद किया, बुलाया, बहुत शुक्रिया आपका। हमेशा अच्छा ही लगता है आपके चुनावी मंच में या आपकी जो कॉन्क्लेव होती है उसमें एक अच्छा नई चीज़ें पता चलती हैं।
भारत की आर्थिक राजधानी कही जाने वाले मुंबई में हम मौजूद हैं। मुंबई में चुनाव भी हैं, पूरे महाराष्ट्र में चुनाव हैं, कैसे देखते हैं, किसकी सरकार बननी चाहिए?
भाई देखिए, अब सरकार के बारे में <laughs> बोलना जो है ना, हरियाणा के बाद अच्छे अच्छे धुरंधर डरते हैं। लेकिन देखिए, मैंने तो अभी अपने इतने सालों में जो मैं बॉम्बे में हूँ 2004 से, मैंने तीन गवर्नमेंटें आई देखी। कांग्रेस की हुकूमत थी, उसके बाद बीजेपी की आई, फडणवीस साहब की आई, उसके बाद फिर उद्धव ठाकरे साहब थे और फिर ये फडणवीस और शिंदे साहब आए। तो ओवरऑल जो गवर्नमेंटें आई हैं बॉम्बे में, मोर और लेस ठीक ही है। और बॉम्बे की जो पब्लिक है ना, वो इतनी पॉलिटिकल नहीं है। यहाँ बॉम्बे में हर आदमी काम पर, कमाने पर बहुत ज़्यादा उसका फोकस है। यानी अगर आप यूपी या बिहार में जाएंगे तो वहाँ पॉलिटिकल अवेयरनेस बहुत है एक नौजवान में भी। यहाँ तो आदमी जो निकलता है वो कमाने में, और उसका कोई बहुत ज़्यादा इतना वो नहीं है। लेकिन अच्छा है, मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा इलेक्शन हो रहा है। यानी एकदम, यानी फाइट टू, वो एक जो पहले होता था ना कि वो वन साइडेड नहीं है, यानी बिल्कुल इवनली पॉइज्ड है।
व्यापारी संगठनों में आपके अच्छी खासी लोग सुनते हैं आपको और मानते भी आपकी राय को। तो जैसे आपने बॉम्बे की भी बात की, बॉम्बे में बहुत सारे उद्योगपति भी रहते हैं, तो उनकी नजर में क्या होना चाहिए, कौन सी सरकार बेटर है जो उद्योग को लेकर के आए, इंडस्ट्रीज लगाए, हमारी जीडीपी बढ़े?
देखिए, हमारी जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और जो खासतौर से बिजनेस तबका है, वो तो जिसकी हुकूमत आती है उसके साथ होती है हमेशा। आप देखेंगे, क्योंकि जो बॉम्बे में हैं जो इंडस्ट्रियलिस्ट, उनके पूरे मुल्क में कहीं ना कहीं उनके प्लांट्स हैं या उनका लगा हुआ है कहीं ना कहीं। तो सेंट्रल में एक हुकूमत है, लेकिन कोई स्टेट में कांग्रेस की हुकूमत है या समाजवादी की है या, आ, कोई और हुकूमत है, तो वो हर एक से ताल्लुक रखते हैं। तो जो बिजनेस के जो लोग हैं वो हमेशा हर एक के साथ ताल्लुक रखते हैं। बिल्कुल।
उसके बावजूद भी गुजरात से लेके अब मुंबई, महाराष्ट्र, जितने भी है, ये उद्योग वाली लाइन आती है। और वापस से मेरा सवाल वही रहेगा, क्योंकि पिछले दस सालों में हमने देखा कि जीडीपी के रेट भी बढ़े हैं और जिस तरह से आगे देखे नोटबंदी हुई, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के बहुत सारे काम हुए। आपने पिछली सरकारें भी देखी और दस साल में बीजेपी एनडीए की सरकार भी देखी, आपको कौन सा बेहतर लगा?
देखिए, ये यानी आप चाहे कुछ भी मुखालिफत करें वो अपनी जगह पर है, लेकिन कुछ बहुत अच्छे काम हुए हैं। जैसे आपने बॉम्बे की बात की या महाराष्ट्र की, तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम हुआ है अभी, यानी जब से फडणवीस साहब की हुकूमत, बीच में ढाई साल आ, आ, उनकी भी थी, उद्धव ठाकरे साहब की भी, और फिर इनकी है। तो खासतौर से कोस्टल रोड जिस तरह से बना है, हाँ, हालांकि किसी ने शुरू किया होगा, वो एक होता है ना हमारे यहाँ तो मुल्क में एक काम शुरू होता है फिर कोई आती है। एक बात है कि कंटिन्यूटी तो है, तो खासतौर से बॉम्बे में जो ये इंफ्रास्ट्रक्चर का जो काम हुआ है, जो नवे नए जो ब्रिजेस बने हैं, ये कोस्टल रोड बना है, मेट्रो का जो काम हुआ है, उसके अलावा जो हाईवेज बने महाराष्ट्र में भी, वो रिमार्केबल है। और अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट का भी देखें तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी इंफ्रास्ट्रक्चर पे बड़ा काम किया है, बहुत जबरदस्त हुआ है, रोड्स खासतौर से, रोड कनेक्टिविटी, उसके अलावा रेलवे का जो नेटवर्क, नई ट्रेनें, ट्रेनों का डालना, एयरपोर्ट्स का बनना, ईज ऑफ बिजनेस में भी इनका बड़ा है हाथ। और खासतौर से जो डिजिटल जो इंफ्रास्ट्रक्चर बना है पिछले दस साल में, खासतौर से पेमेंट का, बैंक अकाउंट के खुलने का, यूपीआई के जरिए, और या और बहुत बड़ा जो काम हुआ है मेरे हिसाब से, अगर मैं इनकी वृद्धि अगर देखूं तो जो 50 करोड़ लोगों के बैंक अकाउंट जो खुले हैं, यानी मैं इसलिए इसको समझ सकता हूं कि मैं हम लोग मदद करते हैं लोगों की दूर दराज में। अब पहले अरुणाचल प्रदेश में अगर मुझे किसी यतीम या किसी बुढ़िया विडो की अगर मदद करनी होती तो मैं कैसे करता। आज मैं आपको ऐसे रिमोट जगह पर मैं बोलता हूं कि भाई बैंक अकाउंट लाओ, तो आज है। यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और यूनियन बैंक के बैंक की ब्रांचेस ऐसी जगहों पर है जो हम सोच नहीं सकते थे। ऐसे लोगों के बैंक अकाउंट हैं अभी कि जिनके बारे में आज से दस साल पहले अगर आप तसव्वुर करें तो पॉसिबल ही नहीं है। तो ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर हुआ है खासतौर से बैंक अकाउंट का, और ये डिजिटल जो पूरी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो ये क्रांति को आपको माननी पड़ेगी। और तीसरा, हिंदुस्तान का एक नाम हुआ है बाहर की दुनिया में, वो ऑफकोर्स सबकी मैं कहूं, मैं किसी की को इनकार नहीं करता, लेकिन मोदी साहब जो है उसको एक नए लेवल पर लेकर गए। खासतौर से ऐसे ऐसे मुल्कों में गए वो कि जहां पैंतीस छत्तीस साल से हमारा कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं गए थे। खासतौर से यूएई में पहली मर्तबा जब मोदी साहब गए 2015-16 में, तो 33 साल से कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं गया था। जिस तरह से उन्होंने इस्लामिक वर्ल्ड में जो गए, मैं नहीं समझता कोई अरब कंट्री या इस्लामिक वर्ल्ड की कोई कंट्री ऐसी होगी जहां हमारे प्राइम मिनिस्टर नहीं गए। अभी बल्कि पिछली बार वो ब्रुनई गए जहां हमारा कोई प्राइम मिनिस्टर गया ही नहीं था, हालांकि 40 साल से हमारे ताल्लुकात थे। तो ये जो दुनिया में जो नाम हुआ है हिंदुस्तान का, हो सकता है भाई मोदी साहब आज हैं कल नहीं होंगे, लेकिन जो आने वाली जो नस्ल है हिंदुस्तानी जो दुनिया में जाएगी, तो एक अब एक हिंदुस्तानी को बहुत इज्जत की निगाह से लोग बाहर देखते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है।
आपकी सारी बातें सुन के मुझे लगा कि महाराष्ट्र में अब किसकी सरकार बननी चाहिए। अगर आपके, आपकी कई सारी बातें जो है देश विदेश में मानी जाती है और बहुत सारे लोग बिजनेसमैन के अलावा बहुत सारी कम्युनिटी के लोग जो है आपको फॉलो करते हैं।
एक आरोप बीजेपी पर यह लगता है कि वो थोड़ा सा मुस्लिम समाज के साथ डिस्क्रिमिनेशन वाला चीज जो आरोप लगाते हैं और उस चक्कर में जो भ्रामक चीजें फैलाई जाती हैं, उस पर आप अगर कुछ क्लेरिफिकेशन देना चाहें।
देखिए, मैं मुसलमानों को हमेशा एक बात बोलता हूँ, भाई जिसकी हुकूमत हो उनसे ताल्लुक जोड़ो। मैं आपका महाराष्ट्र का बताऊं, हम लोग एक मुसलमानों में एक एजुकेशन टू एंटरप्रेन्योरशिप, तालीम और तरबियत के नाम से एक प्रोग्राम चलाते हैं, जिसमें हम मुसलमान बच्चों को फाइनेंशियल लिटरेसी, कैपिटल मार्केट और कारोबार कैसे करने की पूरी ट्रेनिंग देते हैं। तो उसमें हमने सब सरकारों में काम किया। फडणवीस साहब जब पहला शुरू किया तो फडणवीस साहब चीफ मिनिस्टर, हम पहली बार उनसे मुलाकात के लिए गए तो इमीडिएटली एक सेकंड में कहा नहीं इसके लिए तो मैं आऊंगा, और बल्कि मुझे यूं कहा कि अब ऐसा कोई भी काम करो एजुकेशन में मुसलमानों की कहीं भी जरूरत है तो यार मेरे पास आ जाना। And he was true to it. उसके बाद हम जब भी उनके पास गए उन्होंने सपोर्ट किया। उसके बाद उद्धव ठाकरे साहब आए तो उनके पास भी हम गए तो उन्होंने भी बिल्कुल सपोर्ट किया। उसके बाद फिर आ, वापस हमने एक दो प्रोग्राम इनके उसमें किए शिंदे साहब के जमाने में। तो शिंदे साहब तो नहीं आए, लेकिन उन्होंने एक बार राहुल नार्वेकर को भेजा। तो मैं समझता हूं कि भाई देखो, हुकूमत जिसकी भी हो जहां भी, हम तो देखें कि भाई हमारे जो प्रायोरिटी की चीजें जो हैं, कारोबार, एजुकेशन, एंटरप्रेन्योरशिप, इसमें, और ये सरकारों का मेरा तजुर्बा है कि वो चाहे कुछ भी इनके नीचे के लोग करते हो, लेकिन ऊपर जो लोग इनके बैठे हैं वो बिल्कुल मदद करते हैं। उसमें यानी मैं बिल्कुल कह सकता हूं कि वो मदद करते हैं।
महाराष्ट्र और दुनिया भर के बिजनेसमैन यकीन कर सकते हैं और विश्वास जता सकते हैं सरकार।
हाँ बिल्कुल, सरकारें जो होती है ना वो देखिए, वो उनका जो जो आपने बताया ना नेगेटिव और ये जो है वो है एक या इलेक्शन तक है, लेकिन जब कुर्सी पर बैठ जाते हैं तो फिर मैंने देखा है कि मोर और लेस कुछ ज्यादा वो नहीं होता। लेकिन हाँ, संजीदगी से बात रखो उनके सामने। अगर आपने संजीदगी से आपकी बात रखी तो मैं नहीं समझता कि दुनिया में कोई है जो आपकी बात का इनकार कर सकता है। तो ये करने की जरूरत है।
ज़फर साहब, इंडिया IndiaTV के कॉन्क्लेव में जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much.